एक टीचर होने के लिए आपको कुछ ना कुछ जानना होगा, है ना? एक गुरु होने के लिए आपको कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं है। बस ऐसा है कि आप कुछ नहीं जानते, मगर आपके पास देखने के लिए आँखें हैं। आप जो चाहे देख सकते हैं और बता सकते हैं। मगर एक टीचर होने के लिए आपको कुछ ना कुछ आना चाहिए। अगर आप कुछ नहीं जानते तो आप एक टीचर नहीं बन सकते, है ना? गुरु बनने के लिए आपको कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं है। एक खास स्तर का बोझ चाहिए, बस। आप आप किसी चीज़ के जानकार नहीं हैं। यह आसान है। टीचर होना मुश्किल है, क्योंकि आपको बहुत सी चीज़ें याद रखनी पड़ती हैं।
क्या हमें उसके बदले गुरु बनना चाहिए?
हम्म? माफ़ कीजिए।
I'm sorry? क्या हमें टीचर बनने के बदले गुरु बनना चाहिए?
बात यह है कि आप कभी गुरु बनने की कोशिश नहीं करते। अगर लोग देखते हैं कि आपके पास एक खास स्तर का बोध है तो लोग आपको गुरु के रूप में पहचानते हैं। आप कभी भी गुरु बनने की कोशिश नहीं करते। मैंने मैंने हर कोशिश की है ये गुरु वाली चीज़ को हटाने की, मगर आप नहीं कर सकते क्योंकि लोग किसी न किसी रूप में उसे पहचान लेंगे। आप चाहे कहीं भी हो, चाहे आप भारत में हो या और कहीं, वो शायद आपको गुरु ना बोलें, गुरु शब्द का इस्तेमाल ना करें, लेकिन दुनिया में कहीं भी अगर आप ऐसा व्यक्ति पाएँ जिनका बोध आपके बोध से परे है, क्या आप उन्हें अनदेखा कर पाएँगे? लोग स्वाभाविक रूप से उनके आसपास इकट्ठा होते हैं। शायद वो गुरु शब्द का इस्तेमाल ना करें, वो कुछ और बोलें, लेकिन हमेशा ऐसा होता है है ना? चाहे दुनिया का कोई भी हिस्सा हो। बस इतना है कि दुनिया के दूसरे हिस्सों में लोग अपने आप से उभरे, बिना किसी सिस्टम के सपोर्ट के। भारत में लोग उभरे क्योंकि यहाँ एक सिस्टम का सपोर्ट था तो ज़्यादा लोग उभरे। दूसरी जगहों पर कोई सिस्टमिक सपोर्ट नहीं है तो लोग अपने आप से उभरे। जब वो उभरे तो उन्हें कुचल दिया गया, अक्सर, क्योंकि कोई सिस्टमिक सपोर्ट नहीं था उन्हें पहचानने के लिए। मगर ऐसा कोई नहीं था जिसे पहचाना न गया हो। मुझे यकीन है कि उन्होंने कुछ लोगों को इकट्ठा किया और किसी और ने आकर उन्हें नीचे गिरा दिया, है ना? तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि यह दुनिया का कौन सा हिस्सा है। अगर आप, अगर लोगों को बोध का एक खास आयाम दिखता है तो स्वाभाविक रूप से वो उन्हें एक ज्ञानी के रूप में पहचान लेंगे।
Usually, in India we identify people as saints, sages and seers.
आमतौर पर भारत में हम ऐसे लोगों को साधु, संत और ऋषियों के रूप में पहचानते हैं। संत का मतलब है कि वो सुखदता के एक खास स्तर पर पहुँच गए हैं। वो लोगों को आशीर्वाद दे सकते हैं। उनकी मौजूदगी में हर कोई अच्छा महसूस करता है, थोड़ी खुशहाली आती है, मगर वो कुछ सिखाते नहीं हैं, वो सिर्फ़ आशीर्वाद देते हैं। साधु का मतलब है कि उनकी थोड़ी पकड़ है। वो सुखद हो गए हैं, उनकी ऊर्जाएँ सुखद हो गई हैं, लेकिन उन्होंने थोड़ा ज्ञान भी प्राप्त किया है, ज्ञान के कुछ खास आयाम।
एक साधु खगोल शास्त्र या ज्योतिष विद्या या किसी दूसरे आयाम में अच्छा हो सकता है। सभी भारतीय गणितज्ञ साधुओं से बने हैं, यूनिवर्सिटी के विद्वानों से नहीं। साधु ही गणित और संगीत को लेकर आए। आपने ये सुना है, शिव खुद एक महान गणितज्ञ, संगीतकार, नर्तक, ये सभी चीजें थे, क्योंकि गणित स्वाभाविक रूप से आया। जब किसी ने अस्तित्व की गहराई में झांका है तो उसकी गणितीय पृष्ठभूमि मानव बुद्धिमत्ता में अभिव्यक्ति पाने लगी और इस तरह वो स्वाभाविक रूप से गणितज्ञ बन गए। आपको रामानुजम जैसे लोगों की कहानी पढ़नी चाहिए। वो किसी शैक्षिक समर्थन के बिना ही शानदार गणितज्ञ बन गए, क्योंकि उनके अंदर ध्यान देने का एक खास स्तर था। वो साधु होते थे। ऋषि का मतलब है जो देख सकते हैं। देखिए, ये बहुत उपयुक्त
Uh,
अभिव्यक्ति है, जो जीवन को उस तरह देखता है जैसा वो है। तो क्या दूसरे लोग नहीं देख पाते? हाँ, दूसरे नहीं देख पाते। दूसरों के लिए उनकी इंद्रियाँ अनुवाद कर रही हैं। देखिए, अभी आपकी इंद्रियाँ अनुवाद कर रही हैं कि ये दिन है, इतने घंटों के बाद रात होने वाली है। आप जंगल के जीवों से पूछिए, उनकी इंद्रियाँ उन्हें बताती हैं ये रात है, दिन अभी से कुछ घंटे बाद होगा। तो ये इंद्रियों की व्याख्या है जो आप जानते हैं, आप देख नहीं रहे हैं। ऋषि का मतलब है कि वो इसे वैसे ही देखते हैं जैसा ये है। तो आमतौर पर या हमेशा ही एक संत कभी गुरु होने का दावा नहीं करता। उसे छोड़ दीजिए जो आजकल मॉडर्न सोसाइटी में हो रहा है। मैं कह रहा हूँ कि परंपरा में एक संत कभी गुरु होने का दावा नहीं करते थे। वो सिर्फ एक संत थे। वो जानते हैं कि उनका गुण है कि वो एक फूल की तरह बन गए हैं। वो आशीर्वाद दे सकते हैं, उनकी सुगंध लोगों पर असर करेगी। वो बस ऐसे हैं। साधु वो है जो हमेशा जीवन के खास आयाम की खोज करने की कोशिश में होते हैं। वो शिक्षा दे सकते हैं, वो कुछ चीजें कर सकते हैं। संत वो है जो सिर्फ देखते हैं। वो कुछ भी कर सकते हैं, इनमें से कोई भी चीज कर सकते हैं या कुछ न करने का चुनाव कर सकते हैं। ये उनके ऊपर है कि वो क्या करना चुनते हैं। वो ऐसी चीज करेंगे जो उस समय समाज में जरूरी है, या अगर उन्हें परवाह नहीं है तो वो उसे छोड़ देंगे और बैठ जाएँगे, लेकिन वो देखते हैं। तो एक गुरु को जरूर देखना चाहिए, वरना वो गुरु नहीं हो सकते। उन्हें देखने में समर्थ होना चाहिए। देखने का मतलब ये नहीं है कि आप मुझे बता सकते हैं कि मेरा भविष्य क्या है। आपके भविष्य का कोई भरोसा नहीं है अगर आप वो सवाल पूछ रहे हैं। अगर आप वो सवाल पूछ रहे हैं तो ये एक निराशाजनक भविष्य है, क्योंकि अगर बेहतर भविष्य होने का आपका नजरिया सिर्फ इस सवाल से है कि क्या मुझे नौकरी मिलेगी, क्या मेरे पास पैसा होगा, क्या मैं टैक्स दे पाऊँगा, क्या मैं अपने बिल चुका पाऊँगा, ये भविष्य नहीं है।
ये आप बस अस्तित्व में एक कण बन रहे हैं, आप किसी रूप में गोल गोल घूमते रहेंगे। तो भविष्य, अगर आप एक खास तरह से देख लें कि आज जीवन अभिव्यक्त हो रहा है, अगर मैं देखता हूँ कि अगर आप ये ये और ये करें तो किसी और रूप में अभिव्यक्त हो सकता है। अगर मैं आपको सही चीज सुझा सकूँ, ऐसा इसलिए क्योंकि आपने ये देखा है, तो वो ऋषि है। अगर कोई देख नहीं सकता तो उसे गुरु नहीं होना चाहिए। बस उसके मानवीय पहलू को ही नहीं, बल्कि उसके अस्तित्व संबंधी पहलू को भी देखना, देखने में सक्षम होना।